हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
madhya pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने एक बार फिर विवादित बयान दिया। हमारे साथ बात करने हैं केंद्रीय मंत्री और भारतीय जनता पार्टी की वरिष्ठ नेता स्मृति जुबिन ईरानी जी। स्मृति जी, कमलनाथ ने एक बार फिर किसी महिला के लिए आपत्तिजनक शब्द का इस्तेमाल किया। Imarti Devi जो महिला नेता हैं, चुनाव लड़ रही हैं, उनके लिए आइटम शब्द का इस्तेमाल किया गया।
आप सोचिए सामान्य महिला के प्रति कांग्रेस पार्टी के पुरुषों का किस प्रकार का व्यवहार होगा। जिस प्रकार से अभद्र टिप्पणी कमलनाथ जी ने एक महिला कार्यकर्ता के खिलाफ की, उस कार्यकर्ता का दोष क्या था कि वो एक सामान्य दलित परिवार में जन्मी है, कि संघर्षों के माध्यम से उसने अपना राजनीतिक जीवन व्यतीत किया है, कि आज उसने एक राजनीतिक पक्ष के आधार पर जनता के मध्य में अपनी अमिट छाप छोड़ने का प्रयास किया है। क्या यही उसका गुनाह है जिसकी सजा कमलनाथ जी सरेआम उसकी इज्जत उछाल कर कर रहे हैं?
आपको लगता नहीं कि इसके बारे में सोनिया गांधी चूँकि खुद एक महिला हैं और कांग्रेस की इस समय टॉप लीडर हैं,
नीरज जी, जिसकी रसोई जलती हो कमलनाथ और दिग्विजय सिंह जैसे नेताओं की वजह से, क्या वो बोलेंगी महिला के पक्ष में? क्या पहले नहीं हुआ था कि madhya pradesh में दिग्विजय सिंह ने टंच माल कहा था एक कांग्रेस की महिला कार्यकर्ता को? ये अपनी पार्टी में काम करने वाली महिलाओं का सम्मान नहीं कर सकते, किसी और पार्टी में काम करने वाली महिलाओं का क्या सम्मान करेंगे?
शिवराज सिंह चौहान वहाँ पे सत्याग्रह पे बैठे हैं इस घटना के विरोध में। आपको लगता है कि इन लोगों को माफ़ी मांगनी चाहिए, कमलनाथ जी को, दिग्विजय सिंह को, कांग्रेस को?
आपको लगता है कि उनमें इतने अच्छे संस्कार हैं कि वो अपने शब्दों की हानि को समझें, अपने बर्ताव को समझें और सार्वजनिक रूप से समाज से माफी मांगे?
स्मृति जी, अक्सर देखा गया है कि जब भी कभी अपने नेता कुछ इस तरह की टिप्पणी करते हैं तो सारे लोग चुप रहते हैं, लेकिन जब विपक्ष का कोई एक भी एक भी मामला ऐसा आता है तो सब लोग मुखर हो जाते हैं। कांग्रेस के लीडर्स भी लगभग यही दिखा रहे हैं आप।
नहीं, मुझे ऐसा लगता है, देखिए देश की राजनीति में अगर हम वाकई चाहते हैं कि विशेषतः गरीब परिवार से हमारी बेटियां प्रोत्साहित हों और राजनीति में जुड़ें, तो कम से कम हम ऐसा माहौल तो उनको दें कि वो प्रोत्साहित हों। और अगर वो माहौल में कोई विघ्न डालता है तो उसका पुरजोर विरोध होना चाहिए समाज में। जिस प्रकार से आज कमलनाथ जी के खिलाफ आक्रोश देश में दिख रहा है, वो इसी बात का संकेत है।
अंतिम सवाल मेरा, क्या ये महाराष्ट्र, madhya pradesh में या दूसरे चुनाव में मुद्दा बनेगा?
क्या महिला का सम्मान मात्र चुनावी मुद्दा है, सामाजिक मुद्दा नहीं है?
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये थी स्मृति जुबिन ईरानी जी, साफ तौर पे कह रही महिला का अपमान चुनावी मुद्दा नहीं बल्कि सामाजिक मुद्दा है। कैमरामैन मनोज कुमार के साथ नीरज पांडे, ABP News, दिल्ली।